Mp Board 9th class का Social Science का यहाँ पर पेपर हो चुका है और आंसर शीट यहाँ पर आप लोग मिला लेना, जिसके भी आंसर गलत होंगे वो अपना सही कर लेंगे। पहला जो प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से राज्य से होकर कर्क रेखा नहीं गुजरता? राजस्थान से जाता है, छत्तीसगढ़ से जाता है, त्रिपुरा से। तो उड़ीसा एक ऐसा राज्य है जहाँ से कर्क रेखा नहीं जाता। पूर्वी घाट की सर्वोच्च शिखर है, बताना है। अनाईमुडी, कंचनजंगा, महेंद्रगिरी, खासो। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा महेंद्रगिरी। सिमलीपाल जीवमंडल नीचे कौन से राज्य में स्थित है ये बताना है आपको। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उड़ीसा। भारत में मानसून का आगमन कब से प्रारंभ होता है? जून से होता है। लोकतंत्र जनता जनता के लिए जनता द्वारा शासन होता है, ये अब्राहम लिंकन के द्वारा कहा गया है। इसके बाद आपका जो है बच्चों कि भारतीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम कब पारित हुआ था? 2012, 13 में, 14 या 15 में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 2013 में, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कितना बच्चों? 2013 में। चलिए आगे चलते हैं रिक्त स्थान। भारत किस गोलार्ध में है? तो उत्तरी गोलार्ध में है। 2011 के जनगणना के अनुसार जनसंख्या घनत्व कितना है? आप लोगों को बताना है जनसंख्या घनत्व। तो आप लोगों को पता है 382 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। इसका राइट आंसर हो जाएगा 382 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। द सोशल कॉन्स्टेंट की रचना किसने की थी? द सोशल कॉन्स्टेंट रचना की है किसने की है बच्चों? तो इसका राइट आंसर है जीन एक्वेस रूसो ने, ठीक है। चलिए, हिटलर के पुस्तक का नाम मेन कैंप है। मेन कैंप बस्तर भारत के छत्तीसगढ़ राज्य में है। संस्कृत के निम्न सदन को हम लोकसभा के नाम से जानते हैं, यही है ना। चलिए, सर्वाधिक जनसंख्या वाला राज्य उत्तर प्रदेश। रोजगार गारंटी में 100 दिवस। आंग सान सू की म्यांमार। भूमि मापने की इकाई हेक्टेयर। सर्वोच्च कानून संविधान ही है। वर्साय की संधि ये हो जाएगा, ठीक है। पूरा तो हो गया कंप्लीट। चलिए आगे देखते हैं यहाँ पर, ठीक, सत्य असत्य बताना बच्चों। तो यहाँ पर देखिए ये सत्य है, ये भी सत्य है, ये भी सत्य है, ये सत्य है, बाकी दो असत्य हैं, ठीक है, दो असत्य है, मिला लेना अपना आंसर। इसके बाद यहाँ पर आप लोग थोड़ा सा बताओ, फटाफट बताओ। पहला प्रश्न है आपका, देखो हिटलर के गुप्तचर राज्य पुलिस का क्या नाम था? बताना है आपको, हिटलर के गुप्तचर राज्य पुलिस का क्या नाम था? तो इसका राइट आंसर होगा गेस्टापो। क्या गेस्टापो। पॉलिटिक्स की रचना किसने की थी बताओ? पॉलिटिक्स की रचना किसने की थी? तो ये अरस्तु साहब है। आचार संहिता क्या है? चुनाव के समय है ना, उम्मीदवारों के लिए कायदे कानून नियम ही आचार संहिता है। चुनाव के समय बनाए गए जो नियम है वो आचार संहिता कहलाती है, नियमों का पालन करना। बहुविध फसल प्रणाली क्या है? जन्म दर किसे कहते हैं? जन्म दर किसे कहते हैं बताओ? जन्म दर यानी कितने व्यक्तियों के आ, कितने व्यक्-, मतलब जैसे जन्म दर का मतलब ये होता है कि प्रति व्यक्ति यदि मतलब जन्म ले रहे हैं तो कितने व्यक्ति उसमें से ख़त्म हो रहे हैं, या दूसरे समय में एक निश्चित समय में जन्म लिए हुए व्यक्तियों की संख्या जन्म दर कहलाती है। बहुविध फसल, बहुविध फसल प्रणाली क्या है? बहुविध फसल प्रणाली का नाम बताना है आपको।
तो बहुविध फसल मतलब बहुविध मतलब एक या एक से अधिक, मतलब एक से अधिक फसलों को एक साथ उगाना बहुविध फसल कहलाता है। जन्म दर हो गया, इकाई समय में कितने व्यक्तियों का जन्म होता है वो जन्म दर कहलाता है। बफर स्टॉक, बफर स्टॉक क्या है कि भविष्य में मान लीजिए किसी वस्तु की आपूर्ति होने वाली है तो उसको स्टॉक करके रखना बफर स्टॉक कहलाता है। ठीक, तो ये आपका राइट आंसर हो गया। बाकी जिनको पेपर लेना हो डिस्क्रिप्शन पे लिंक मिल जाएगा, हम, अ, टेलीग्राम में शेयर कर देंगे, टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना आप लोग, तो वहाँ पे जो भी सोल्यूशन वगैरह है आगामी समय में मिलता रहेगा। फिलहाल अभी के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।